हेलो दोस्तों, आज हम पढ़ने वाले हैं एक नया सब्जेक्ट जिसका नाम है SEPM अब यह SEPM क्या है? Software Engineering and Project Management तो सबसे पहले हम देखते हैं कि इसमें हमें पढ़ना क्या क्या है आज हम देखेंगे Unit 1 तो Unit 1 के यह कुछ Starting के Topics हैं तो पहले हम देखते हैं इसमें क्या क्या है तो पहला है Introduction फिर है Legacy Software फिर Evolution, Changing और फिर आगे और बहुत सारे Topics हैं तो अब हम स्टार्ट करते हैं कि Software है क्या तो Software, basically हम इतना सुनते हैं Software, Software तो Software कुछ नहीं है बस एक Program है जिसे Run करके Execute करने से कुछ आएगा अब वो क्या आएगा अब हम दीरे-दीरे देखते हैं तो सबसे पहला Topic जो था अपना Introduction अब ये Software Engineering Engineering क्यों लगा दिया भई? तो Software Engineering क्या है? बस Engineering Approach लगानी है अब हम Engineer बन रहे हैं तो Approach लगानी जरूरी है उनको तो बस Engineering Approach है और Software बनाना है अब Software मैंने आपको क्या बताया था? कि Program है Program में Instructions होंगे तो Instructions में सबसे ज़ादा जरूरी क्या है? कि वो Steps Follow हो और कुछ Methods बने तो देखते हैं ये Legacy Software क्या चीज़ है अब देखो शुरू में तो इतना कोई सोचता नहीं है कि कैसे बनाना है, क्यों बनाना है तो जो लेगसी Software है ये बहुत decades ago बना था तो इसकी बहुत सारे disadvantages थे जिससे कि उसका code बहुत complicated होता था और जो result, result तो मतलब भूली जाओ, आता ही नहीं था तो Legacy Software बेसिकली यही हुआ कि बहुत decades पहले जो software बना उसका जो product नहीं आता था और codes जो थे, वो बहुत ही complicated थे तो वही हुआ Legacy Software अब क्या हुआ, अब demand बड़ी अब लोगों को लगा कि software कहीं न कहीं अलग-अलग जगा काम आएगा जिसे आज हम देखते हैं, business में काम आता है बहुत जगा काम आता है तो धीरे-धीरे evolve हुआ software तो अब हम देखेंगे कि software evolution का क्या मतलब हो रहा है अब देखो, शुरू में जब हम सोचते हैं software का, तो software का हमें लगता है कि ऐसे छोटे-मोटे products होंगे, जो mobile phone पे होंगे पर जैसे-जैसे evolve हुआ तो software के होते हैं दो रोल्स, वो मैं आपको बताती हूँ software के dual roles तो dual roles में आता है पहला एक होता है product एक होता है product और दूसरा होता है as a vehicle तो जब हम बात करें as a product तो अपने phone पे phone पे जितने भी software हैं, जैसे आप मान लो कोई game है, ठीक है, game है calculator है, यह सारे software है तो software as a product में आएगा आप मान लो games, तो games अब वो phone पे भी हो सकते हैं और जो games हैं वो आपका किसी computer में भी हो सकता है, तो यह हुआ example as a product का, अब जब हम बात करेंगे vehicle, तो vehicle का क्या काम होता है किसी product को कहीं लेके जाना, बस vehicle कर रहा है vehicle की information को transfer कर रहा है, तो vehicle को हम ऐसा सोचेंगे कि वो information transformer ठीक है, अब transformer का कोई अलग मतलब मत पिकालना बस इतना सोचो कि एक जगा से दूसरे जगा लेके जाना है तो उसको हम बोलेंगे information transformer अब इसके example में सबसे असान और जो अब भी तक हम लोग पढ़ते आ रहे हैं, पूरे college भर में वो होता है OS अब OS क्या है? operating system operating system पूरे computer को संभालता है लेकिन operating system खुद भी एक software है उस software के अंदर और भी बहुत सारे software से जिसे वो चलाता है तो इसलिए उससे हम कहेंगे as a vehicle तो देखा अपने की software हुआ उसके evolution के वज़े से उसके अलग-अलग roles अब हम सोचें तो उसके बहुत सारे roles बना सकते हैं पर यह majorly उसे bifurcate करता है अब आई बात जो अगला topic है हमारा वो है changing nature of software तो changing nature of software में क्या होगा? कि धीरे धीरे जैसे सबसे पहले मैंने आपको वो changing nature of software में तो हम कहां थे? changing nature of software तो देखते हैं अब changing nature तो changing nature से हमें क्या समझाता है? कि software पहले कुछ और काम करता था अब दीरे दीरे करके change हो गया अब भी कुछ और काम करने लगा है तो सबसे पहले देखते हैं सबसे पहले हम क्या जानते थे? तो पहला आता है point system software अब सबसे easiest example जो मैं दे सकती हूँ वो है compiler अब compiler तो भई हमारे हर computer हमारे हर lab में है compiler छोटे से छोटा से काम करता है अब हमारा friend भी है वो भी पढ़ाता है तुमको compiler design उसके वीडियो में जाके देख लेना compiler क्या है फिर आया application software तो जब यह system software था system से छोटे छोटे काम करने के लिए अब आ गया application software तो application software में अब हम तो बचपन से देख रहे हैं powerpoint में बना रहे हैं, microsoft word में काम कर रहे हैं तो यह सारी चीज़े आ गई application software किसी application को बनाने के लिए फिर आया embedded system तो embedded system से हमें क्या समझाता है कि एक software है जो सर्फ एक काम कर सकता है जिसे कि mobile phone लेकिन क्योंकि यह software है अब भई change हो रहा है nature तो उसके अंदर कुछ तो अलग होगा तो अब कुछ तो अलग में ऐसा होगा कि mobile phone के अंदर बहुत सारे applications होंगे लेकिन embedded system का एक ही काम होगा फिर आते हैं web applications के web applications अब web applications मुझे लगता नहीं मुझे explain करना पड़ेगा पर फिर भी ऐसे example में जिसे shopping करते हैं लड़किया तो भई दिन बार उसी में shopping करती है तो web applications उसका example हुआ फिर आया AI तो AI है artificial intelligence अब artificial intelligence बताओ भगवान ने हमें दिमाग दिया अब हम चाहते हैं machine को भी दिमाग चाहिए चलो ठीक है इसका भी software बना लेते हैं तो यह है artificial intelligence software फिर अब इस पे सादा ध्यान देने की जरूरत नहीं है अपने university में जो major आता है वो हमने पढ़ा अभी legacy software वगएरा तो इसको आप एक बड़ी ध्यान से ऐसे read कर ले ना बस और कुछ नहीं फिर उसके बाद आता है myths अब myths से क्या समझाता है myth मतलब जिसे तुमने कोई सुनी सुनाई बात सुन ली हो और उसको सच मान लिया तो वही हो गया myth अब अगर हम software की नजरों से देखें कि myth क्या है तो उसको अब हम तीन भागों में ऐसे बोल सकते हैं तो एक आता है management myth एक होता है customers myth और एक होता है developers myth तो management myth अब management में जो लोग बैठते हैं बड़े बड़े लोग उनको ये लगता है कि अगर हमने काम दे दिया तो वह खतम हो जाना चाहिए और उतने ही time में होना चाहिए उनके साब से तो पहली हो जाना चाहिए छोड़ो खेर तो management myth में ऐसा होता है कि management वाले सोचते हैं कि अगर हम उस group of team में और लोगों को डाल दे फिर एक और मित आता है कि अगर तुमने ठीक से बनाया नहीं या वो satisfied नहीं है ये जादा अच्छा है हाँ वो या जादा satisfied नहीं है तो उनका कहना है कि अब हम दूसरी party को दे देते हैं वो बना के दे देगा क्या हम क्या बेवकूफ नजर आते हैं ऐसा कुछ भी नहीं है ये सारी हुए मित ये है management उसकी मित की फिर आता है customer मित अब कस्टमर को लगता है कि जो software बनाता है वो भाई जादूगर है तुम कुछ भी ना बताओ और सारा काम हो जाए तो ये हुआ customer का सबसे पहला मित कि हम कुछ भी उसका requirements नहीं देंगे धीरे- पहला और important होता है requirement इकठा करना तो requirement अब कौन बताएगा customer ही बताएगा कि उसको क्या आची है software में तो customer का ये बहुत जरूरी पार्ट होता है software में कि वो requirement बताए लेकिन एक मित है customer की कि हम धीरे जब याद आएगा तब बता देंगे तो काम हो जाएगा फिर आया developer smith अब developer को लगता है कि मैं इतना काम कर रहा हूँ इतना code लिख रहा हूँ तो फिर मैं manual क्यों दूँ अब manual भी एक बहुत important चीज है software की manual क्या समझाता है अब man आता है इसमें सोचो man क्या कर सकता है man कुछ लिख सकता है हमने तो लिखना पढ़ना इसीखा है सबसे पहले तो manual में हर चीज software की लिखी होती है कि कहां से start हुआ उसमें क्या-क्या changes आए तो manual सिर्फ customer के लिए नहीं है वो जो बना रहा है developer उसके भी है तो यह developer का समझना बहुत जरूरी है कि manual से अगर कोई नया member आया मान लो तुम्हारी तब्यत खराब हो गई किसी नय इंसान को आना पड़ा तो अब कोई नया इंसान आएगा तो तुम बठा के उसको पूरा तो समझा नहीं सकते अपना भी तो काम करना है ना है कि नह लिए manual बहुत जरूरी है तो developer का यह कहना है कि अब मैं इतना code लिख रहा हूं तो खुद ही समझ जाओ तो यह हुई ना गलत बात myth वाली बात हो गई तो यह तीन जो है यह major ऐसा उसका bifurcations है जिससे आप myth को बता सकते हैं